फिजिकल रोड दोलसीं की होटल के सामने एक मकान में सुबह छे बजे चाय बनाते वक्त सिलेंडर में आग लग गई उस वक्त मकान में तीन महिलाए और दो पूरुस्त है गनीमत रही की परिवार के सदस्य जैसे ही बाहर आए आते ही सिलेंडर फट गया फटने के बाद मकान की पूरी छत कमरे में आगिरी और घर गिरिस्ती का पूरा सामान जल कर खाक हो गया आसपास के लोगों ने दमकल की गाड़ी को फोन लगाया गाड़ी आधा एक घंटे बाद मौके पर पहुची जब तक एक गरीब परिवार का पूरा आश्याना जल गया एक बच्ची के थोड़े सर के बाल भी जल गया जो परिवार कमरे में रहता था वो किराय से रहता था परिवार के महिला आसपास के घरों में ज़ाड़ू बरतन मांच कर अपने बच्चों का भरन पोशन करती थी यह परिवार बिलकुल सड़क पर आ गया सुचना मिलते ही शिवपूरी एस पी शिवपूरी एस जेम सहाब ने तैसलदार और पटवारी को ततकाल मौके पर पहुचाया नगरपाली का अध्यक्ष गायतरी सर्मा भी मौके पर पहुची शिवपूरी से युसुफ खान के रिपोर्ट युँच में बचका अध्यक्ष पर आपट्वारी को जाएगा अध्यक्ष बच्चाया युचा को करने तैसल अवड़ूरी एस चुफूरी जाएगा थेस जोदिने तब लंगा और युच्छाया पोड़ी नाम है बिया को अधिसेंतना यह मकान आपता है क्या गटना होगी इस वे चाय बना रहे थे तो शिलेंडर में आग देज़ेंगे इस वाजी चेवे चवाजें कि तने लोग देसमें चाल लोग राग यह और वो जागी आग वो चाय बनाने के लिए शिलेंडर चाद बाइब अच्छा पूले से बाद में आई दो पारवर्ट आई थी तो एक गंटे वादा या वन्हों निक्राई तो आप देख रहे हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना मुलें